आज हम आपको Shami Kawab बनाने की रेसिपी सिखाएंगे। Shami Kawab बनाने के लिए जिन अज्जा की ज़रूरत है उसमें बकरे का, गाय का या चिकन का गोश्त एक किलो, बोनलेस, चने की दाल तीन पाव, प्याज चार अदद, हरा धनिया एक गड्डी, पुदीना एक गड्डी, हरी मिर्चें सात से आठ अदद, ज़ीरा दो टेबलस्पून, काली मिर्च साबित एक टेबलस्पून, साबित धनिया एक टेबलस्पून, पिसा गरम मसाला एक टीस्पून, पिसी सुर्ख मिर्च एक टेबलस्पून, कुटी सुर्ख मिर्च एक टीस्पून, हल्दी एक टीस्पून और दो अदद अंडे। बनाने का तरीका, सबसे पहले गोश्त को धो लें। दाल को धोकर दो से तीन घंटे पहले भिगोकर रख दें। अब गोश्त और दाल को चूल्हे पर चढ़ाने के लिए रख दें। याद रहे कि गोश्त में इतना पानी हो जो गोश्त के ऊपर दो से तीन इंच पानी होना चाहिए। इसके बाद दो प्याज को चॉप करके पतीली में शामिल कर दें। आधी गड्डी चॉप करके पतीली में डाल दें। एक टेबलस्पून ज़ीरा उबलते हुए गोश्त में शामिल करें। कुटी हुई सुर्ख मिर्च, गरम मसाला और हल्दी पतीली में डाल दें और इसको उबलने के लिए रख दें। याद रहे कि नमक हम बिल्कुल जब पानी खुश्क हो रहा होगा उस वक्त शामिल करेंगे, अभी शामिल नहीं करेंगे। चार से पाँच मिर्चें भी चॉप करके पतीली में डाल के उबालने के लिए रख दें। याद रहे सबसे पहले चूल्हे को तेज़ करें। जब पानी बॉईल होने लगे तो हल्की आंच पर इसको बॉईल करने के लिए छोड़ दें। रफ्ता रफ्ता पानी खुश्क होता जाएगा और गोश्त और दाल को चेक करते रहें कि वो गल गई है। इसके बाद बाकी बची हुई दो प्याज को चॉप कर लें। आधी बची हुई हरा धनिया को चॉप कर लें। आधी गड्डी पुदीना उसको भी चॉप कर लें और बकाया बची हुई हरी मिर्चों को चॉप करके एक प्लेट में रख लें। इसके बाद साबित धनिया, बचा हुआ ज़ीरा और साबित काली मिर्चें, इनको अलहदा अलहदा तवे पर डालकर भून लें। इसके बाद इसको हवन दस्ते में डालकर कूट लें। जब गोश्त गल जाए और पानी उसमें बहुत कम रह जाए तो अब इसमें एक से डेढ़ टेबलस्पून नमक डाल दें और इसको चेक कर लें कि इसमें नमक बराबर है या नहीं। इसके बाद जब पानी खुश्क होने लगे तो लकड़ी के चमचे से मुसलसल चमचा हिला हिला कर इसको खुश्क कर लें। जब बैटर खुश्क हो जाए तो चूल्हा बंद करके पतीली को उतार लें। हल्का ठंडा होने पर इसको ब्लेंडर में पीस लें। याद रहे कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना, वरना फिर Shami Kawab के मसाले को पीसने में मुश्किल होगी। जब मसाला पिस जाए तो इसको एक बड़े बर्तन में निकाल लें। अब उसमें चॉप किया हुआ सारा मसाला डाल दें और कुटा हुआ मसाला भी इसमें शामिल कर दें। इस पॉइंट में इसमें चेक कर लें कि नमक बराबर है, वरना उसको बढ़ा लें। इसके बाद दो अंडे इसमें डाल के इसको और अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। इसके बाद एक एक अंडे को अलहदा अलहदा तोड़ के चेक कर लें। डायरेक्ट इसको बैटर में शामिल मत कीजिएगा, वरना अगर अंडा ख़राब होगा तो सारा बैटर ख़राब हो जाएगा। इसलिए पहले एक प्याले में अंडे को तोड़ के निकालें और इसके बाद फिर इसको बैटर में शामिल कर दें। इसके बाद सारे मसाले को हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। फिर इसकी टिक्कियाँ बनाकर ट्रे में सेट करते जाएं। जब ट्रे फुल हो जाए तो उसके ऊपर दूसरी प्लास्टिक रख के उसके ऊपर एक और लेयर कबाबों की रख दें। जब तमाम लेयर्स तैयार हो जाएं और टिक्कियाँ ख़त्म हो जाएं तो इसके बाद इसको फ्रीज़र में रख लें। Shami Kawab को फ्राई करने के लिए फ्राई पैन में दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डालें और उसके बाद इसको हल्की आंच पर फ्राई करने के लिए डाल दें। जब एक साइड फ्राई हो जाए तो इसको पलट लें। जब दूसरी साइड भी फ्राई हो जाए तो इसको प्लेट में निकाल लें। Shami Kawab तैयार हैं। अब इसको केचप या चिली गार्लिक सॉस के साथ पेश करें। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। अगली रेसिपी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।